लोगों ने क्वेश्चन किया था। अब जो है छिहत्तर नंबर से क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, ठीक है। यदि पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, पिछली वीडियो जाकर देख लीजिए, ठीक है। ओके, यहाँ क्वेश्चन छिहत्तर नंबर है कि कटिंग स्पीड को डैश डैश से व्यक्त किया जाता है। तो कटिंग स्पीड मीटर पर मिनट में मापा जाता है, मीटर पर मिनट, है ना, यानी प्रति मिनट। राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। ओके, सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सामान्य प्रयोजन, समान एक सामान्य प्रयोजन ड्रिल के लिए बिंदु कोण का मान कितना होता है? तो 118 डिग्री होता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ग्राइंडिंग व्हील से संबंधित है? ग्लेजिंग, हाँ से संबंधित है, ग्लेजिंग, टर्निंग, है ना, ग्लेजिंग एंड टर्निंग दोनों। यहाँ देखा जाए तो राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा सी हो जाएगा, ग्लेजिंग और टर्निंग दोनों होता है, ठीक है ना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 79 का देखते हैं। ये चित्र में किस प्रकार के ग्राइंडर को दर्शाया गया है? ये चित्र में आपको ग्राइंडर दिखा रहा है, तो ये किस टाइप का ग्राइंडर है? तो यहाँ राइट आंसर देखा जाए तो यहाँ राइट आंसर हमारा बाबू ये बेंच ग्राइंडर नहीं है, हैंड ग्राइंडर नहीं है, ये पेड्स, हाँ पेडस्टल ग्राइंडर है, ऑप्शन सी है right answer. Okay okay, 80 number question को देखते हैं। 80 नंबर क्वेश्चन क्या है? घटक की थ्रेडिंग के लिए टैप का प्रयोग किया जाता है। घटक की थ्रेडिंग के लिए टैप का प्रयोग किया जाता है, हाँ इंटरनल, इंटरनल टैप का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। ओके, चलिए 81 क्वेश्चन देखते हैं। 81 नंबर कह रहे हैं निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा हैंड रिमर का एक हिस्सा है? हैंड रिमर का हिस्सा इसमें से कौन सा है? बॉडी है, सैंक है, सर्कुलर है, सर्कुलर लाइन, ये सभी है। राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। ओके, बयासी नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक अर्ध ठोस स्नेहक है? ग्रेफाइट, ग्रीज, कैस्ट्रल ऑयल, यहाँ है ना, कैस्ट्रल ऑयल की लॉर्ड ऑयल। यहाँ राइट आंसर देखा जाए तो हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा ग्रीज हो जाएगा, अर्ध स्नेहक है, राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके, राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हमारा यहाँ बी हो जाएगा, ठीक है ना जी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 83 क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में से शीतलक को उपयोग करने का उद्देश्य है। निम्नलिखित में से शीतलक का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? कूलेंट का क्यों हम लोग प्रयोग करते हैं, इसका उद्देश्य क्या है? आइए क्वेश्चन को देखते हैं। आ, कटिंग उपकरण और कार्यखंड को ठंडा करना, राइट आंसर हमारा ए ही हो जाएगा, ठीक है। 84 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चित्र में दर्शाए गए उपकरण का नाम बताइए। वर्नियर कैलिपर है ना, राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके, राइट आंसर बी हो जाएगा। 85 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ये हाँ, बेवल प्रोटेक्टर का प्रयोग डैश डैश मापने के लिए किया जाता है। तो बेवल प्रोटेक्टर का प्रयोग हम एंगल मापने के लिए करते हैं, राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है।
86 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। डायल टेस्ट इंडिकेटर का उपयोग निम्नलिखित में से किस काम में किया जाता है? तो डायल टेस्ट इंडिकेटर का हम लोग प्रयोग करते हैं समतलता समानांतर के लिए, है ना, छिद्रों को केंद्रीकरण जांच करने के लिए, यानी राइट यहाँ यानी राइट आंसर यहाँ देखें तो डी हो जाएगा, क्योंकि डायल टेस्ट इंडिकेटर शाफ्टों की समानांतरता की जांच करने के लिए भी करते हैं, छिद्रों को केंद्रीकरण सेंटर जांच करने के लिए भी करते हैं, और समतलता और समानांतर के लिए सपाट सतहों की जांच करने के लिए भी। तो राइट आंसर यहाँ देखा जाए 86 का तो हमारा डी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहा हूं मैं, एक मिनट, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। हाँ चलिए 87 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। 87 नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में कौन अलौह धातु है? निम्नलिखित में कौन एक अलौह धातु है? अलौह धातु आपको बताना है, इसमें से कौन है? ढलवा लोहा नहीं, इसमें लोहे की मात्रा होती है, रॉड आयरन लोहे की मात्रा, सबसे शुद्ध लोहा यही होता है, स्टील, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम हो जाएगा अलौह धातु। यहाँ राइट आंसर देखा जाए तो राइट आंसर भाई मेरे डी हो जाएगा। Okay aluminium. Okay next question की तरफ चल रहा है। यहाँ कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में कौन सा धातु का भौतिक गुण है? निम्नलिखित में कौन सा जो है धातु का भौतिक गुण है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाँ, रंग, भार, धातु का भौतिक गुण में रंग, भार, संरचना, ये राइट आंसर सभी हो जाएगा, है ना, डी, ये सभी आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो। हाँ अगला क्वेश्चन की तरफ चलता हूं मैं। 89 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। स्टील, एक मिनट, हाँ चलिए ओके, स्टील और कार्बन, स्टील और कार्बन और डैश डैश एक मिश्र धातु है। स्टील कार्बन किसका मिश्र धातु है? कॉपर का, एल्युमिनियम का, लोहा का, सोडियम का। यहाँ राइट आंसर देखें तो ये लोहा का है। क्या चीज़ का है जी? राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं 19 नंबर। चलिए, ढलवा लोहा आमतौर पर प्राकृतिक होता है, इलास्टिक होता है, मेलिएबल होता है, भंगुर होता है। ढलवा लोहा जो होता है, ढलवा लोहा होता है, भंगुर होता है, चकनाचूर हो जाता है, ये अचानक लोड नहीं सह पाता है, अचानक लोड जो है ये नहीं सह पाता है। ये परपेंडिकुलर लोड बहुत ज़्यादा सहेगा क्योंकि इसमें कार्बन की परसेंटेज 2 से 4 परसेंट तक होती है, जिसमें कार्बन की परसेंट और इसमें हम हार्डनिंग करते हैं टेम, हाँ ठीक है जी। ओके, 90 नंबर क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए 91 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से धातु का कौन सा गुण ऊष्मा उपचार से प्रभावित होता है? निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से धातु का गुण ऊष्मा उपचार से प्रभावित होता है? ये सभी होता है, हार्डनेस, डक्टिलिटी, स्ट्रेंथ। या राइट आंसर देखें तो डी हो जाएगा मेरा, है ना, राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। ओके चलिए 92 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। 92 नंबर क्वेश्चन क्या है?
92 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में से क्या सोल्डरिंग फ्लक्स का, का एक कार्य है? निम्नलिखित में से क्या सोल्डरिंग फ्लक्स का एक कार्य है? यहाँ 92 का देखें तो ये एक, एक छड़र को रोकता है, ठीक है, ये भी होगा। ये सोल्डर वाली सतह ऑक्साइड को हटाता है, ये भी होगा। या गीली सतह को बढ़ावा देता है, ओके, ये भी होगा। राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, ठीक है ना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ओके। हाँ, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो निम्नलिखित में कौन शोल्डर का प्रकार नहीं है? निम्नलिखित में यहाँ देखा जाए तो भंगुर शोल्डर नहीं होता है, शोल्डर के ये प्रकार में नहीं आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन 94 नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी संक्रिया लेथ मशीन पर की जा सकती है? कौन सी संक्रिया लेथ मशीन पर? तो नर्लिंग भी होता है, ड्रिलिंग भी होता है, टैपिंग भी होता है। राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, ओके। हाँ, 95 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि लेथ मशीन पर ड्रिलिंग करते समय ड्रिल को, ड्रिल को डैश में बांधते हैं, टेल स्टॉक में बांधते हैं, हेड स्टॉक में बांधते हैं, फीड स्टॉक में बांधते हैं, क्या आधार में बांधते हैं, है ना। तो यहाँ आपको पता ही है कि जॉब, अ, ड्रिलिंग करते समय जो है कहाँ बांधते हैं हम लोग? फीड शॉप में ना, नहीं यहाँ हम बांधते हैं टेल स्टॉक में, सॉरी फीड शॉप थोड़ी होता है, फीड शॉप में नहीं बांधते हैं, टेल स्टॉक में। राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा, ओके। हाँ, ये बताइए 96 ये क्या है? 96 नंबर जो है, दिए गए टूल की पहचान करें। दिए गए टूल की पहचान, ये इलेक्ट्रोड होल्डर है ना, ये क्या है? इलेक्ट्रोड होल्डर। राइट आंसर हमारा सी, सीधे सीधे दिख रहा है, ठीक है ना। चलिए अगला 97 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी गैस स्वयं नहीं जलती है लेकिन दहन में सहायक होती है? तो ऑक्सीजन, ये स्वयं नहीं जलती है लेकिन दहन में सहायक होती है, ठीक है। चलिए 98 नंबर सीएनसी से क्वेश्चन है। कह रहा है कि नीचे चित्र में दर्शाए गए मशीन की पहचान करें। ये कौन सी मशीन है? आ, मिलिंग मशीन है, ड्रिलिंग मशीन है, शेपर मशीन है, है ना। इसका देखा जाए तो ये कौन सी मशीन है, आइए देखते हैं कि सीएनसी मशीन है। तो हम पहले ही बता चुके थे कि ये सीएनसी मशीन है। ओके, राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, 99 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि आकार की अधिकतम सीमा आकार की न्यूनतम सीमा के बीच का अंतर है। आकार की अधिकतम सीमा और आकार की न्यूनतम सीमा के बीच, के बीच का है टॉलरेंस, लिमिट, है ना, लिमिट, तो ये टॉलरेंस होता है। अधिकतम सीमा और न्यूनतम सीमा के बीच जो होता है वो अंतर जो होता है टॉलरेंस होता है। राइट आंसर ये हो जाएगा। 100 नंबर क्वेश्चन, इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन रिवेट का एक प्रकार है? निम्नलिखित में कौन रिवेट का एक प्रकार है? Snap, snap head rivet, pan head rivet, conical rivet, ये सभी। राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। तो हम 100 क्वेश्चन कंप्लीट किए, ठीक है ना। फिर एक ले, अब अगला दो लेक्चर आएगा जिसमें 50-50 क्वेश्चन आपको कवर किया जाएगा और वो भी कंप्लीट कर लिया जाएगा, आज ही कंप्लीट हो जाएगा वो भी। ओके, तो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर, मतलब शेयर करें और हेल्प करें, ठीक है। हम आप लोगों को एकदम डिजिटल बोर्ड के माध्यम से एनालिसिस वीडियो आप लोगों के स्टूडेंट के लिए एनालिसिस वीडियो करके बहुत अच्छा तरीका से क्लास चलेगा, वो भी ऐप पर बिल्कुल फ्री, ठीक है। फिर मिलेंगे आप लोगों से, जय हिंद।